नमस्कार मैं हूँ आपके साथ कविता राना आतंग की फैक्टरी चलाने वाला पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान है जो इन दोनों कुतों और मच्छरों के आतंग से बेहाल हो रखा है आलम यह कि बढ़ते डेंगू के मामले और कुतों के काटने से बढ़ती लोगों की मौतों से आवाम देहशत में आ गई है तो वहीं अब जब भारत से भी उसके रिष्टे ना साज चल रहे हैं तो ऐसे में मदद के लिए तुर्की के सामने हाथ फैला रहा है देखिए हमारी खास रिपोर्ट जब मच्छरों कुतों ने मचाया आतंग तब देहशत में आया पाकिस्तान टेंशन में आई इमरान सरकार इन दिनों पड़ों से मुल्क पाकिस्तान में आवारा कुतों और मच्छरों ने कोहरा मचा रखा है आलम यहें कि पाकिस्तानी रात को अकेले घरों से निकलने में परहेस करने लगे हैं पाकिस्तानी न्यूज रिपोर्ट की माने तो मुल्क में मच्छरों के काटने के मामले में भारी जाफ़ा हुआ है और आलम यहें कि सरकार की नाकामी के जलते रेबीज संक्रमन्ट से करीब 12 लोगों की मौत हो गई है अब बताये तो ये भी जा रहा है कि कराची में एक कुट्टे ने 25 लोगों को काट लिया पहले तो लोगों ने इसे सामान्य घटना माना लेकिन मंगलवार के सुबह उस कुट्टे के मृत पाई जाने पर हड़ कम्प मच गया रेवीव का संक्रमन पाकिस्तान में चरम परें और साथी साथ डेंगु ने भी सरकार के नाक में दम कर रखा है 50 हजार से भी ज्यादा लोग डेंगु की चपेट में आ गए हैं और रावल पेंडी और इसलामाबाद से सबसेज ज्यादा डेंगू के मामले सामने आए हैं और अगर आकड़ों पर जाएं तो अब तक देश में करीब 250 लोग डेंगू के कारण अपनी जान गवा बैटे हैं जिसे देख इमरान सरकार की हवाईया उड़ी हुई है मोदी को बुरा भला बोलना इमरान को पड़ा महंगा इमरान की हुई कोड में खाज जैसी स्थिती अब क्या करेगी बेबस इमरान सरकार भले हैं दुनिया के सामने इमरान सरकार मुल्क में सब कुछ ठीक होने का दिखावा कर रही हो लेकिन असल में आवाम की हालत बद से बत्तर हो रखिया अवारा कुतों का खौफ रेवीस का बढ़ता संक्रमन और उपर से डेंगू का कहर सरकार के साथ साथ मुल्क की अर्थववस्ता पूरी तरह चर्मराई हुई है वही भारत से भी पाकिस्तान के रिष्टे नासाज चल रही है और दोनों मुल्कों की दोस्ती पर जमी वर्फ पिगलने का नाम नहीं ले रही है वेपारे करिश्तों पर लगे फुल स्टॉप के चलते पाकिस्तानियों को भारत के तरब से मिल रहे मेडिकल वीजा में भी भारी कमी आई है जो कि पाकिस्तान में जीवन रक्षक दवाएं, साप और कुतों के जहर से बचाने वाली वैक्सीन की मैनुफैक्टरिंग पाकिस्तान में नहीं होती इसलिए ये दवाएं पाकिस्तान भारत से इंपोर्ट करता आया है लेकिन अब जो कि विपारे कृष्टे बहाल नहीं हो पाएं है, ऐसे में स्वास्त्य प्रशासन दवाईों की कमी से जूज रहा है इन हालातों में इमरान सरकान ने अब तुरकी का रुख करने का फैसला किया है बहाल पाक को आई तुरकी की याद अब तुर्की के सामने फैलाएगा हाथ अब जो कि पाकिस्तानियों को भारते विजा मिलने में मुश्किले आ रही हैं ऐसे में अब इमरान सरकार तुर्की का रुख करेगी जलते तुर्की के राष्ट पती पाक दोरे पर आने वाले हैं जिसमें स्वास्ते विजा पर समझोता हो सकता है जिसके चलते अब तक स्वास्ते संबंदित जो मदद पाकिस्तान को भारत से मिलती आई है वो तुर्की से मिलेगी या फिर यू कहें कि अब तक पाकिस्तान अपने हितों को साधने के लिए चीन के सामने हाथ फैलाता आया है और अब इस कड़ी में तुर्की भी जुड़ चुका है जो कि कश्मीर मसले पर तुर्की ने पाकिस्तान का साथ दिया था ऐसे में अब पाकिस्तान ने अपनी जरूरतों के लिए तुर्की को साधनी की कवायत शुरू कर दी है देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए पने रहिए हमारे साथ